नमस्कार दोस्तों, intradayTechMumbai में आपका स्वागत है। आज ये वीडियो हम देशवासियों के लिए, अपने लिए, आपके लिए, अपने परिवार के लिए, आपके परिवार के लिए और देश के सभी लोगों के लिए ये वीडियो, इस वीडियो में आप अगर कुछ भी एक परसेंट भी अगर आपके दिल को छूता है तो ज़रूर आप अपने दोस्तों को, अपने परिवार को और अपने सभी व्हाट्सएप ग्रुप पे, फेसबुक पे और इंस्टा इंस्टाग्राम पे, ट्विटर पे सभी जगह शेयर ज़रूर करें। ये एक ऐसी दवा है जिससे हम बहुत सारे रोगों से बच सकते हैं। अगर हम जीवन भर अपना लिए तो आपको वादा करता है intradayTechMumbai MBA_VK_SINGH, इसलिए कि इसे हमने महसूस किया है तब ये वीडियो हम आपके पास और हम सारे मीडिया जगत के लोगों से आग्रह करेंगे कि अगर ये वीडियो आप तक पहुंचता है तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करवाएं, क्योंकि ये देश के हित में है, मानव कल्याण के हित में है। आज हम जो वीडियो आपके पास लेके आए हैं, हम देश के हित में ये वीडियो बहुत ज़रूरी समझा तो ये हमने लाया है, क्योंकि सरकार की नज़रों में भी आनी चाहिए ये वीडियो, मीडिया के नज़रों में भी आना चाहिए। और सबसे बड़ी बात, हम और आप एक आम आदमी हैं और हम और आपको ये मीडिया वाले या कोई भी भारत के जो भी सरकार हो, चाहे वो बीजेपी हो, कांग्रेस हो, सपा, बसपा, एनपीसी, एनसीपी, शिवसेना और ये बंगाल की ममता दीदी, उधर साउथ के, तो east east west south north जो भी सरकार हो, हमको उसे नहीं मतलब है। हमें मालूम होना चाहिए कि सरकार की नज़रों में हम हैं कि नहीं हैं। तो आप आइए इस वीडियो को ज़रूर पहुंचाएं, ये मेरा आग्रह है, क्योंकि ये देश के हित में है ये वीडियो। तो आइए तीसरी दवा, तीसरी दवा क्या है हम सभी के लिए और सरकार तक पहुंचाने के लिए कि अभी हम किस मुसीबत में हैं। आज ये वीडियो, ये ऐसा वीडियो जो आपको अगर दिल को छूता है और आपको लगता है कि नहीं ये सही है और ये होना चाहिए, तो ज़रूर शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स को, अपने परिवार को, अपने दोस्तों को।
अभी वैक्सीन शुरू हुआ है, सबसे पहले 60 साल वाला शुरू हुआ था, फिर 45, फिर 18 साल के लोगों को। सारे वैक्सीन लेने वाले को कितने लोग लिए अभी तक, क्या कौन झूठ बोल रहा है हमें नहीं मालूम, क्योंकि हम मीडिया पे और टीवी पे, मोबाइल पे न्यूज़ देखते हैं। सरकार क्या बोलती है, क्या सोचती है, वो सारा देख के संतुष्ट हैं। लेकिन हम इस वीडियो में अगर ये हम सभी लोग अपनाना चालू कर दिए तो सबकी नशा फट जाएगी, चाहे वो कोई भी सरकार हो, चाहे ये मी-, ये गोदी मीडिया हो। हम, हमारी सुरक्षा हमारे पास है। तो आइए मैं ये आपको तीन, तीन कलर दिखाता हूँ, क्योंकि ये जीवन में आपका बहुत बड़ा काम आने वाला है। हमने शुरू किया है, आप भी शुरू कीजिए और अपने सभी आसपास लोगों को भी शुरू करा दीजिए, क्योंकि वैक्सीन किसको लगा है किसको नहीं लगा है हम नहीं जानते हैं, लेकिन हम एक ऐसा अपनाएंगे तरीका जो सभी को पता चलेगा हम अगर बाहर निकलते हैं तो। आइए हम दिखाते हैं आपको कि सबसे पहले, सबसे पहले अभी तक जिसको वैक्सीन नहीं लगी है, जिसको कोरोना का टीका नहीं लगा है, वो आपसे अनुरोध करता है intradayTechMumbai कि आप किसी भी एज के हों, चाहे वो बच्चा हो बूढ़ा हो, एज कोई लिमिट नहीं है। अगर कभी भी बाहर निकलता है तो आपको वैक्सीन नहीं लगी है अभी तक, तो आप लाल मास्क, लाल मास्क, लाल मास्क लगाइए, लाल मास्क लगा के निकलिए, ताकि हमको और हमारे आसपास के लोगों को पता चल सके कि इनको अभी तक वैक्सीन नहीं लगी है, सरकार की नज़रों में ये व्यक्ति अभी तक नहीं पाया है। और दूसरा कि अगर आपको वैक्सीन एक लगी है, अगर आपको वैक्सीन एक लगी है और अभी तक दूसरा टीका नहीं लग पाया है, तो आप पीले रंग का, पीले रंग का, ये पीले रंग का वैक्सीन लगाइए। एक वैक्सीन अभी तक जिसको लग गया है, दूसरा नहीं लगा है, तो आप पीले रंग का बाहर निकलिए, पीले रंग का ला-, बाहर निकल के आए कि हमको एक वैक्सीन लगा है और ये दूसरा वैक्सीन अभी बाकी है। पीले रंग मतलब कि अभी ठहरना है हमको, हमें एक बाकी है, ये पीले रंग का वैक्सीन आपको। और जिनको दोनों टीके लग गए, दोनों दो टीके लग गए चुके हैं, फर्स्ट डोज सेकंड डोज भी लग गए, तो वो आप कभी भी बाहर निकले तो हरे रंग का मास्क निकालिए, हरे रंग का मास्क लगा के निकलिए, ताकि पता चले लोगों को, मीडिया वालों को, सरकार को कि ये व्यक्ति को दोनों टीके लग गए हैं। और अगर, अगर लाल वाले मास्क, पीले वाले मास्क और हरे वाले मास्क हरे वाले मास्क अगर लगा के निकलते हैं तो कहीं भी सौ व्यक्तियों में पता चल जाएगा कि कितने परसेंट मीडिया झूठ बोल रही है, इसकी सरकार झूठ बोल रही है, और हम एक आदम, आम आदमी को पता चलेगा कि हमें कितना सुविधा मिल रही है और हमारी जान की सुरक्षा की जिम्मेदारी कितना सरकार और मीडिया निभा रही है। तो दोस्तों, अपनी सुरक्षा अपने हाथ। ये टीका नहीं लगा है, वैक्सीन नहीं लगी तो लाल मास्क लगाइए। अगर एक टीका लग गई आपको, दूसरा बाकी है तो पीला लगाइए, और दोनों लग गया तो हरा लगाइए। हरा लगाइए, ये बताएगा सबकी औकात कि कौन कितने पानी में सरकार है और सरकार आम आदमी के लिए क्या कर रहा है। दोस्तों, अगर ये अच्छा वीडियो लगा तो आप ज़रूर इसको शेयर कीजिए। ये देश के हित में है, हमारे और आपके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमें मूर्ख बनाया जा रहा है या हम मूर्ख बन रहे हैं ये पता चल जाएगा बाहर जैसे निकलेंगे। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। और आपसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को अगर अभी पहली बार आए हैं तो आप सब्सक्राइब जरूर कीजिए और पांच लोगों को जरूर शेयर कीजिए। जय हिंद, जय भारत।